हलो हलो गुड विनिंग मेरे सभी दोस्तों को सभी बाईयों को तो मैरो हीद बर्मा आचुका हूँ हाजिर हूँ मेरे बाईयों आप सभी के लिए आज फिर से नई क्लास लेके एक और तो जल्दी से सबसे पहले चीज अवाज गरा जो है वो कलियर है आ रही है सभी दोस्तों एक बार कनफर्म करेंगे सभी दोस्तों ओके ओके तो एवरिधिंग फाइन ना ठीक है तो चलिए आज से जो है हम वो टॉपिक वाईज जहां कह सकते हैं आप सब्जेक्ट वाईज जो है मेरे बाईयों वो क्लास स्टार्ट करने बाले है तो आज फर्स्ट क्लास रहेगी त इसमें हम क्या करेंगे सब्जेक्ट वाईज कवर करेंगे तो इसमें थोड़ा सा टाइम जो है बाकी क्लास इसके ज्यादा लगेगा तो थोड़ इसी पेशेंस जो है वो मैं आप सभी से उमीद करूंगा कि पेशेंस बना के रखेंगे और दीरे दीरे हम वो चलते 60 to 80 days के अंडर अंडर पूरा आपका सलेबस कंप्लीट करवा दूँगा तो बस पेशेंस बना के साथ साथ में चलते जाना है ठीक है मेरे बाई अगर इसके सिवा कोई अगर प्रॉब्लम आती है कोई दिक्कत परिशानी आती है तो आप बेजजग जो है वो बता सकते हैं त ठीक है तो हम स्टार्ट कर रहे हैं एंचेंट हिस्ट्री से तो पहले जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन से जो है वो कोईशेंस आते हैं मैं आपको करवाओंगा वही चीज़ें जहां से कोईशेंस आएंगे अब आप यह मत बोलिएगा कि सर पहली ओ लिथी करवाओ नि दिख रहा है बिल्कुल सही लोथल जो है लोथल से जो है वो डॉक्याड मिले थे ठीक है साथ साथ में नोट्स जो है वो बनाते जाएं मेरे सभी बाई तो लोथल की बात करते हैं लोथल जो है मेरे बाई वो कौन सी रीवर के किनारे आता है सबसे पहले रीवर तो river जो है इसके किनारे जो है वो लोथल आता है जहां आप कह सकते हैं Gulf of combat ठीक है Gulf of combat कह सकते है और कौन सी state में है जे तो ये आ जाता है गुजरात में notes बना लीजिएगा क्योंकि ये जो है complete आप मेरे पर बिश्वास करके जो है वो series ये जो चला रहाना भी बिल्कुल free है complete बस देख लीजिएगा एक बार उसके बाद अगर आपकी कोई questions रह जाए तो फिर बात कीजिएगा ठीक है Constable SI level तक का आपको cover यो है इसमें करवा दूँगा तो बात करते हैं यहां से मिला क्या क्या था questions पूछे जाते हैं जादा तर कि कौन कौन सी चीजें जो है वो यहां से मिली थी तो सबसे पहले मेरे वायो हम लिखेंगे rice husk rice husk क्या होता है चावल का शिलका husk होता है husk का meaning होता है बूसा ठीक है जो छिलकी होता है चावल के ओपर के वो मिला एक यहां से ठीक है bead making मिले थे ठीक है इसके सिवा मिले है हमें जहां से fire altar fire altar क्या होता है हवन कुंड हवन कुंड जिने हम कहते हैं वो होते है fire altar फिर जो है एक चीज़ याद रखीगा मैं यहां भी clay का इस्तमाल करूँगा न clay word का तो clay से आप कच्ची मिट्टी मत समझीगा clay को terra quota से लिखिएगा clay को as a terra quota जो है वो dedicate कर रहा हूं मैं ठीक है कि जो मिट्टी पका के जिससे खिलोने बनते हैं उसे clay गहेंगे ठीक है तो यहां पर क्या मिली है clay का toy horse कली का क्या मिला है मेरे बाई यह वो toy horse जो है वो क्हिलोना मिला है ठीक है और सबसे important जो है वो क्या मिला है? double Canal डवल वरियाल, वरियाल क्या होता है ज़ात को सब Reyyar होता है यह होता है कवर यहां पे क्या होता है कि दो जन्atique जो वॉड़ी हैं दोनों की जो है वो एक साथ दफनाई गई थी दोनों की डदब वड़ी और वो हमें कहां से मिला था लोथल से मिला था, clear है ये हो गया हमारा लोथल, इसमें देखी है, ancient history में न, main Indus Valley civilization की side-see है तो वो हम आज की class में ही cover कर लेंगे बाकी की classes में जो आगे बेदास बगरा रहेगा, post वेदिग, later वेदिग वो सब हम cover करेंगे ठीक है, लोथल हो गया हमारा इसके बाद बात कर लेते हैं, चनहुदारों की तो सबसे पहले, चनहुदारों जो है, वो किस नदी के किनारे आता है, मेरे भाई तो Indus नदी के किनारे जो है, वो आता है, ठीक है, हो सकता है आपको class थोड़ी सी boring लग जाए हो सकता है, बड़ मैं try करूँगा, वैसा हो न ठीक है, बस थोड़ा सा जो है वो patience बनाये रखी है, मेरे साथ-साथ चलते रहीगा, तो definitely आपको आपकी मन्जिल तक पहुँचाऊंगा, ठीक है First of all, Indus Valley Oh sorry, Indus River के किनारे पे है चुनहुदारों खोज की बात की जाए, तो 1931 में की गई थी माजूमदवार ठीक है, NG माजूमदार NG माजूमदार के द्वारा जो है वो की गई थी, ये एक मात्र सिटी है, जिसमें सिटाडेल नहीं था, ठीक है एक मात्र सिटी, बिदाउट सिटाडेल, only city only city without सिटाडेल, ठीक है, सिटाडेल के बिना, ये एक मात्र, वो था सिटाडेल को आप कहा सकते है, किले बंदी होना जो प्रोटेक्शन होना उस टाइप की बैस आप सिटाडेल कहा सकते हैं, सबसे important चीज़ बताऊ यहाँ पे, जिस पे question जहां से मिली थी चनहुधारों से, clear है चनहुधारों से, और एक और important dog print on bricks, dog के foot के print on bricks, अब आप ये मत बोलिएगा कि सर ये क्यों करवा रहे हो इतना detail में मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, अगर आप जो भी exam दे रहे हो ना मेरे भाई हो, उसमें से ये questions उठाके देख ल आपको बता दूँ, ये पूछा जाता है कि lipstick बताओ कहां से मिली थी, dog के print जो एक brick के उपर बने हैं, वो कहां से मिले थे, ठीक है, कौन सा ऐसी एक site है, जिसमें sitadal नहीं है, ये questions पूछे जाते हैं, बस आप मेरे जिकीन बनाए रखेगा, आपको बही करवाऊंगा, जो exam म आपको देखने को मिलेगा, clear, चलिए, तो चन्हुदारो भी हो गया, अब बात करते हैं हम काली बंगन की, तो काली बंगन जो है, किस नदी के किनारे, सबसे पहले हम करेंगे river, ठीक है, तो घागर नदी के किनारे, state कौन सा है, तो state आ जाएगा हमारा, राजस्तान, कल किया की हुई, बैसे खेत, जो है, वो मिले है, और fire altar यहां से भी मिले है, कितने मिले है, seven, seven fire altar जो है, वो यहां से मिले है, हवन कुंड, मतलब आप मान सकते हो कि यग बगरा जो है, यहां की लोग करते होंगे, ठीक है, तो seven fire altar मिले है, और most important यहां गाता है, black bangles, क्याता है, black bangles, जो कि केवल और केवल जो है वो यहीं से मिली है काली चूडियां सिर्फ और सिर्फ यहीं से मिली है एक और चीज लिखिए इसके साथ लिखिए Decorated Bricks Decorated Bricks Bricks क्या होती है? Inten, ठीक है? Inten जो आप कह सकते है? Tiles कहीं बार bricks आता है, कहीं बार Tiles आता है जहां से मिली हुई जो important है Mesopotamia की Cylindrical Seals कौन से Seals? Cylindrical Shape में मिली हुई Seals ठीक है? बहुत से दोस्त हमारे साथ जुड़ भी चुके है रिजवाना जुड़ चुके है सक्तिविल सौरी अगर नाम थोड़ा सा प्रनौंस करने में हो रहा है अर्शद, बिलाल, मेकू, बिलाल बहुत बड़े है मेरे भाई हो सभी का most welcome है ठीक है? तो साथ बने रहीएगा आपके साथ साथ मैं भी जो है वो चलूँगा तो last जो है वो बचा है हमारा कुन सा? बनावली तो चलो जल्दी से बनावली को भी discuss कर लेते हैं सबसे बनावली जो है आएगा कहां पे? हर्याना में आएगा कहां पे आएगा मेरे भाई हो? हर्याना में आएगा clear? उसके बाद यहां से मिला क्या क्या है? यहां से मिला है chess board chess board शतरंज ठीक है? इसे बोलते हैं पासा बोलते थे कि शतरंज बोलते थे उस time पे वो मिला है दूसरी important चीज है यहां पे grid pattern grid pattern grid pattern क्या मेरे भाई हो? grid pattern town planning का ठीक है? town plan एक मिनिट रुको आपको बताता हूँ यह मालो इस तरह से इनका जो है यह गाउं बसा हुआ है इन्होंने पतक इस तरह से जो है वो planning की हुई थी कि बिल्कुल 90 degree की ओपर जो है वो गर बनाए हुए थे और रास्ते जो है वो बिल्कुल 90 degree पे थे और ऐसे curve थे जहां से ठीक है? ऐसे curve थे बिल्कुल ऐसे तिर्शे नहीं थे जैसे यह तिर्शा दिख रहा है ना बैसे नहीं थे और इनका जो drainage system है वो भी बहुत बढ़िया था और इनके जो main doors होते थे मानलो कि यह गली है गली बोलते है ना रास्ता मानलो यह रास्ता है रास्ते के साथ में अगर कोई गर है ना तो इनका door जो है वो बाहर को नहीं खुलता था ठीक है? यह back side पे जो है इनके main door हुआ करते थे clear? चलिए grid pattern मिल गया यहां से हमें बनावली से फिर drainage system जो है इनका इतना खास नहीं था कि इनका? बनावली का ठीक है? मिट्टी की वो मिली है फिर एक important आ जाएगा figure of mother goddess mother goddess बात की जाए इनका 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 उद्गम जो है वो यहीं से index value civilization से शुरू हुआ है clear? चलिए इस question में कोई doubt तो नहीं रहा चारो sites जो है वो हो चुकी है अगर नहीं समझाएंगी न चीज़ें जल्दी जल्दी तो मेरे भाई वो एक request है आप सभी से कि वीडियो को दवारा देख लिजेगा थोड़ा fast करके देख लिजेगा definitely जो है वो चीज़ें समझ आने लगेंगी क्योंकि इन में देखो ऐसा कुछ logic नहीं है जहां कोई concept होगा वो मैं आपको समझा दूँगा बट इनको mostly आपको यादी करना है याद ही करना है तो वो बार बार रिवाइज करने से होगा next question देखते है which of the following site of Indus Valley civilization इन में से कौन सी Indus Valley की site है जो Indus नदी Indus नदी के तट पर जहां वैंक पर नहीं है जो कुछ मेरे बाई हिंदी पढ़ते हैं क्योंकि बोल तो मैं हिंदी में रहा हूँ समझ आता होगा अगर question उनको हिंदी में देखना है तो नीचे हिंदी में questions भी रहेगा सिंदू गाटी सब्वेताकान निमली खित में से कौन सस्थल सिंदू नदी के तट पर नहीं है चनुहुदारों आपको बदा चुका हूँ ये इंडस बैली पे आता है मोहिंजोदारों जो है अभी हमने cover नहीं किया है रोपर भी cover नहीं किया है और कोट देजी ये भी cover नहीं किया है चलो जल्दी से जो है पहले मोहिंजोदारों कर लेते हैं cover ग्रेनरीज को यार हिंदी में क्या कहते हैं अनाजगर कहलो जैसे अभी होते ना गुदाम होते हैं गुदाउन गुदाउन होते हैं गुदाम बड़े बड़े राशन के गुदाम होगे बैसे यह ग्रेनरीज है ठीक है यहाँ पर क्या करते थे कि जो खाने का अनाज होता था उस सबी को जो है, वो एक अठा करके यहां पे रख लेते थे, फैमाईन, अकाल के टाइम पे, अमर्जेंसी के टाइम पे जो है, वो यहां से निकाल के, ग्रेनरीज से निकाल के, यूज करते थे मेरे बाई, clear, एक तो मिली हैं, largest यहां फिर आप कह सकते हैं, शूपती, सील, यह जो लिखवा रहा हूँ ना, जो आज की first class होगी, इसमें जे 7-8 जो main sides हैं, यह सारी करवा दूँगा, आप सबी से request है कि इनको याद कर लिजिएगा, बस, notes बनाते जाओ, साथ-साथ में बहुत ही helpful रहेंगे, जब आप notes बना रहे होंगे न, तो जितना मैंने करवाया है न, जितना यह करवाऊंगा, साथ-से दिनों के बीच में, अगर उतने के सभी classes के आप notes बना लेंगे न, तो last में आपको extra कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी, सिर्फ practice से भी काम चल जाएगा, ठीक है, बस उनको revise कीजिएगा, तो next क्या है, dancing bronze girl, dancing, bronze girl, dancing bronze girl, जो है, आपने एक नरित की देखा होगा, एक लड़ की dance करते हुए, वो भी यहीं से मिली है, फिर एक है, priest king, priest king, beard man, ठीक है, यह आपने मूर्ति शायद देखियोगी, इनको beard भी है, और beard में इनोंने बड़ी खूब सूर्ती से, जो है, वो कंगी की हुई है, कंगी की हुई है, बठे बोलते हैं, बठे जहाँ पे इंट बनती है, वो भी यहाँ से मिले हुए है, brick kilns, ठीक है, kiln, इसका मतलब होता है, इंट का बठा जहाँ पे इंटें बनती है, यह सब important चीज़े आ गई हमारी मुहिंजोदारों की, clear है, मुहिंजोदारों कोई खोज के बारे में भी सुन लो भाई, अब इतना पढ़ लिया है, तो मुहिंजोदारों 1922 में खोजा गया था, किसके द्वारा खोजा गया था मेरे भाई यो, दयाराम सहनी के द्वारा, किसके द्वारा, ने ने दयाराम नी, रखालदास बेनर्जी होगा, आड़ी बेनर्जी, ठीक है, आड़ी बेनर्जी, रखाल दास बेनर जी के दवारा मुहिंजोदारो 1922 में खो जागा था और दयाराम सहनी जी के दवारा 1921 में हड़पा खो जागा था यह आगे डिसकस हम करेंगे बात करते हैं हम आगे रोपर की तो रोपर कहां पे आता है जी आता है पंजाब में आता है कहां पे आता है पंजाब में आता है और रोपड जो है मेरे भाई ओ रोपड कौन सी नदी के किनारे बैठता है पढ़ता है तो सतलज सतलज नदी के किनारे जो है वो रोपड पढ़ता है तो इसमें हमारा आंसर कौन सा सही हो जाएगा option number C क्योंकि उन्होंने यही पूछा कि इंडस के किनारे कौन सा नहीं है तो सतलज जो है बिल्कुल सही answer हो जाए court dg जो है यह पाकिस्तान में है तो यह भी इंडस के किनारे रहेगा next question अगर कोई improvement के आपको ज़रूरत लगे ना कि हांसर कुई चीज की improvement है करनी चाहिए class में जा कुछ सी भी type की तो आप बेज इजक जो है मेरे को बता दीजेगा ठीक है next देखते हैं इन में से बताईए कि कौन सा कथन जो है वो सत्य है ऐसा भी हो सकता है सभी सत्य हों ऐसा भी हो सकता है सभी असत्य हों सारे सही भी हो सकते है और सारे गलत भी हो सकते है कुछ भी हो सकता है पढ़िये चलो तो सबसे पहला बोला है नोंने the indus people were the first to produce copper cotton इनोंने बोलाया कि indus valley civilization के जो लोग थे सिंदू people थे जो सबसे पहले उन्होंने cotton जो produce किया वो सबसे पहले उन्होंने किया था क्या ये सही है बोलेंगे हाँ जी सर बिलकुल सही है फिर दूसरा statement पढ़ते है they stored food grains in wooden boxes क्या वो जो खाने के अनाज है वो लकडी के डिबों में जो है वो store करते थे क्या बोलोगे आप अब ये मत बोलना कि सर आपने ग्रेनरीज बोला बै ग्रेनरीज मैंने बोला है किसके लिए वो अकाल के लिए emergency time period के लिए वो ग्रेनरीज रखी गई थी बड़ जो personal ये भी use कर रहे है दिन daily life में वो खा रहे है वो किस में रखेंगे wooden boxes में रखेंगे तो बिलकुल सही हो जाएगी दूसरी statement भी चलो पढ़ो अभी तीसरी statement पढ़ो क्या लिखी है इंडस वैली civilization covered part of पंजाब बिलकुल पंजाब में है सिंद में भी है बलूचिस्तान में भी है गुजरात में भी है ठीक है बहां थक जो है ये फैली हुई है clear है चलो तीसरा भी सही हो गया हमारा आप बोलोगे सर तीसरा भी सही अब लास्ट वाला पढ़ लेते हैं जो सिंदू के लोग थे वो बिलियां और कुत्ते जो है इनको domestication बोलते हैं हमपडबुल कूबडवाला बैल जो होता न हमपडबुल वो रखते थे ठीक है शीप भी नोंने रखे हुए थे शीप गोट ये सब भी जो है ये जहां पे मिले हैं clear तो ये चारो के चारो जो कथन है चारो के चारो statement जो है मेरे भाई यो बिलकुल सही रहेंगी कोई doubt तो नहीं किसी मेरे भाई को किसी बाई को कोई किसी type का doubt हो तो बता दीजिएगा चलिए इसमें question discuss करने से पहले एक important चीज़ बताता हूँ लिख लीजिए लिखते जाएए मैं उमीद कर रहा हूँ देखो जो मैं भी इतनी मेहनत आपके लिए कर रहा हूँ उमीद कर रहा हूँ कि आप भी लिख रहे होंगे ठेक है उमीद कर रहा हूँ तो लिखिएगा जरूर मेरे भाई ठेक है एक मांडा जमू कश्मीर ठीक है और चेनाब लिखते जाएए इस साइड लिखिए सुतका गेंदोर ठीक है पाकिस्तान और लिखिए दश्क फिर नीचे लिखिए दाइमाबाद महराश्रा एम एच और लिखिए प्रावाना और एक लिखिए आलमगीरपूर उत्रपरदेश और हिंडन ठीक है ये ना ये एंडिंग पॉइंट है ये लास्ट पॉइंट है यहां तक इंडस बैली सिविलाइजेशन जो है वो फैली हुई थी नौर्थ की बात कर लिजाए तो नौर्थ में कहां तक गई है मांडा तक गई है मांडा कहां पर आता है मांडा आता है मेरे वाई हो जम्मू कश्मीर में आता है और कौन सी नदी है चेनाव नदी तक गई है बात कर लें वेस्ट साइड की तो वेस्ट में गई है पाकिस्ता सुत्का गेंधोर जैन कर ग tirolement spring Scanas सौफ की बात कर लिजाए तो सौफ में गई थै कह सा तक महराश्रा थै जगे का नम है दाइमावाद और रिवर का नाम जो है रिवर हैप्र यह लाध है क्लियर सही हो जागा यहां से सीधा सीधा कुशिन बनता है ठीक है बताइए कि सद्रन मोस्ट पॉइंट कहां तक है जहां तक इंडस वैली सिविलाजेशन फैल्यू इती ठीक है और जो आप एक्जाम के भी त्यारी कर रहे हो कॉंपिटिशन जादा है मेरे भाईयो तो रिबर्स के नाम भी याद कर लिजएगा क्योंकि ये तो सबी बच्चे पढ़ेंगे आपको अगर पूरे में से पूरे मार्क्स चाहिए तो थोड़ा सा हट के कुछ करना पढ़ेगा मांडा, धायमाबाद, आलम, गीरपूर, सुथका, गैंदोर ये सबी पढ़ेंगे बट इनकी रिबर्स कम पढ़ेंगे चेनाब, हिंडन, प्रवाना और दश्क ये कम पढ़ेंगे तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये भी पढ़ लिजेगा सिंपली जितना बोर्ड पे, जितना स्क्रीन पे लिख रहा हूँ उतना पढ़के जाएगा इंपोर्टेंट रहेगा चलो जी, नेक्स्ट कॉशन पढ़ते हैं ये आप कह सकते हैं, खाना पीना चलता था वो क्या था भाई, उनका में ठीक है, साथ साथ में दोस्त जो हैं, वो आंसर देते जाएगे और वीडियो अगर अच्छी लग रहे है मेरे वाई हो, तो लाइक बगएरा भी करते जाएं साथ साथ में, ठीक है जिन्होंने नहीं किया, वो लाइक बगएरा भी कर दें और आंसर्स भी दें मेन अक्यूपेशन की बात कर ली जाए तो मेन अक्यूपेशन आ जाएगा, एगरी कल्चिर आ जाएगा हंटिंग, फिशिंग, ये जो है ये कहां पे चले जाएंगे, ये पीछे चले जाएंगे ठीक है, नियो लिथी केज में चले जाएंगे माइक्रो लिथी केज में चले जाएंगे, ये उस टाइम पिरेट पे चले जाएंगे, और उस टाइम से जो है मेरे बाई बिल्कुल इसमें सही आंसर हो जाएगा ठीक है और एगरी कल्चर में क्या-क्या उगाते थे ये तो सबसे पहले लिखो ग्योहूं फिर लिखो वारले ठीक है वारले क्या होता है बाजरा ठीक है फिर नील की खेती भी करते थे मोहन जो दुडो मूवी देखिया लिखो बाई नेक्स्ट कुषिन नेक्स्ट कुषिन पर चलते हैं छिलिए तो अगला कुषिन क्या बुला है विच अप्ली साइट बताए जहां इंडिस वैली सिविलाईजेशन की जो डिस्कवरड हुई थी Indus Valley Civilization में बहुत सारी साइट्स आती हैं ऐसा तो है नहीं कि एक आ रही है बहुत सारी आ रही है तो इन्होंने question में पूछा कि भाई पहली बताओ जहां पे Indus Valley Civilization जो है वो discovered हुई थी ठीक है तो सबसे पहले मैंने आपको पीछे क्या बताया 1921 1921 में जो है इसकी खुदाई जो है वो शुरू कर दी गई थी excavation ठीक है excavation जो है इसकी खुदाई जो है वो शुरू की गई थी किसके दवारा मेरे भाईयो तो दयाराम सहनी के दवारा दयाराम सहनी तो यह answer क्या सर यही answer होगा तो बिल्कुल यह आंसर होगा हडपा जो है बिल्कुल सही आंसर होगा ठीक है दूसरे नंबर पर मोहिंजोदारों देखो मोहिंजोदारों बोलो जा मोहिंजोदडों बोलो कुछ भी जो आप अच्छे से परनाउंस कर सको 1922 में इसकी शूरू हुई थी तो आडी बैनर्जी के द्वारा हुई थी एक चीज एडिशनल और सुनो कि हडपा जो है ना हडपा यह सबसे पहले किसको मिला था फर्स्ट पर्सन अगर ऐसा कोशन भी पूछ सकते हैं कि पहला ब्यक्ति बताओ जिसको Indus Valley Civilization की साइट मिली थी तो वो आपका रहेगा Charles Mason सुनो अभी Charles Mason 1826 में इस ब्यक्ति को हडपा साइट जो है वो मिल गई थी ठीक है इसने उसका पता लगा लिया था ठीक है बट जो खुदाई शुरू हुई थी मेन जो उसको फाउंड किया गया था वो दयाराम सहनी का नाम आता है क्योंकि दयाराम सहनी ने बहाँ पे खुदाई शुरू करवाई थी बहाँ पे जो भी चीज़ें मिली थी वो सब इनकी अंडराई थी दयाराम सहनी के द्वारा ठीक है तो इसलिए इनका नाम देखते हैं which among the following 58 site is not located in गुजरात इन में से कोन सी site है जो गुजरात में स्थित नहीं है देखी ऐसा मत सोचिएगा कि 58 लिखा तो 58 अलग होगा 58 लेख लिजे 58 civilization कहले जिए इंडर्स वैली civilization कहले जिए ये एक ही बात आजाएगी ठीक है ये एक ही बात आजाएगी तो इन में से कोन सी है जो गुजरात में नहीं है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आंसर साहरे है बच्चों के अंसर सभी दोस दीजिये ठीक है गलत हो सही हो जो भी हो ट्राइज कीजिए आंसर देने का तो बात करते हैं बनावली हमने पीछे पढ़ा की नहीं पढ़ा बिलकुल पढ़ा तो बनावली हमने कहां पर पढ़ा हर्याना में था कि कहां पर बनावली जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो बनावली जो हमने पढ़ा वो कहां पर पढ़ा है तो बनावली है मेर कौन सी कर ली हुई है लोथल कर ली हुई है बनावली कर ली है अब ये दो साइट्स बचती है इन दोनों को भी जल्दी से निप डालेते हैं सुर्त कोटड़ा जो है वो कैसी important होती है इसमें question पूछा जाता कि यहां से क्या मिला था तो यहां से मिली थी bones of horse ठीक है गोड़े की हड़ियां मिली थी और oval grapes मिले थे ठीक है grapes क्यों होती है वो क्या बोलते हैं उनको cemetery कबरिस्तान में जो बनाई होती है न ठीक है जिसमें वो लाश बगारा जो होती है dead body उसमें रखते है ठीक है वो ही कबरिस्तान में जो भी होता है मेरे कुछ बोलना नहीं आ रहा हूँ इसके सिवा सुर्थ कोट्ड़ा में मिला था पोर्ट बुर्याल मिला था पोर्ट बुर्याल ये भी यहीं से मिले हुए है क्लिए अब आते हैं हम अपने कहाँ पे दोला वीरा पे फिर उसके बाद points पे आते हैं तो best drainage system best drainage system जो है वो कहां का था दोलावीरा का था best drainage system दूसरा ये एक मातर ऐसा site था जो एक मातर ऐसा site था मेरे वाईयों जो की तीन parts में divide था तीन parts में बाकी जितने भी sites थे न वो पता सिटाडेल करके जो है न एक सिटाडेल मैंने आपको बता है न किला बंदिया बीच में ऐसे धिवा type कर दी जाती थी देखो जो उपर लोग रहते थे न ये रहते थे king लोग, raja लोग, business man बड़े बड़े लोग, जो नीचे की side लहते थे न यहाँ पे रहते थे normal people यह common people बट यह एक मातर ऐसा था जहाँ पे यहाँ पे तीन पार्ट में divided था त्री पार्ट में divided था ठीक है, कितने पार्टों में? तीन हिसों में धोला बीरा divided था इसके सिवा यहाँ पे और क्या मिला है? और stadium एक stadium भी मिला है यहाँ से और बड़े-बड़े कुएं मिले है बड़े-बड़े क्या मिले है कुएं भी यहाँ से मिले हुए है क्लियर है? कोई doubt तो नहीं बचा? चलिए, next question पे अपने चलते हैं अभी next question देखते है granaries के ओपर एक और question आ चुका है granaries of great granaries करके बता है कहां मिली है तो great granaries जो है मेरे बड़े वो मिली है हमें कहां पे? mohinjodaro पे mohinjodaro में great granaries मिली है, बट आप बोलोगे कि सर यहाँ तो option ही नहीं है mohinjodaro कोई बात नहीं, उसके सिबार भी मिली है तो हडपा में भी मिली है हडपा पे भी मिली है in a row एक ही लाइन में in a row six grainries six grainries जो है वो मिली है कहाँ पे हडपा में तो option number C जो है यहाँ पे हमारा भैयो बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे एक ही लाइन में तीन इच्छे grainries जो है वो मिली है एक आपको important question बताता हूँ कि question पूछेगा कि मोहिंजोदारों और हडपा को twin capital किस ने कहा था इन दोनों को twin capital is called why is called why twin capital इनको किस ने कहा था तो pigat नाम याद रखिए pigat ने जो है हडपा और मोहिंजोदारों इन दोनों को twin capital कहा था जुड़वा राजदानिया कहा था ठीक है चलिए once again sixth question देखे वो मैं पीछे ऐसे करके repeat नहीं कर सकता मेरे बाई ठीक है यह देख लो ऐसे देख लो ठीक है इनोंने simple पूछा था कि गुजरात में कौन सा नहीं है तो बनावली नहीं है that's it ठीक है बाकि आप वीडियो को जो है मेरे बाई यह थोड़ा सा पीछे कर लो तो आप जो है वो दुबारा से देख सकते हैं ठीक है next question who among the following was the first to use the term Indus Valley Civilization Indus Valley Civilization जो शब्द है वो term जो है सबसे पहले किसने यूज की थी या किसने दी थी clear तो Indus Valley Civilization जो term है सबसे पहले किसके द्वारा दी गई थी तो John Marshall के द्वारा दी गई थी John Marshall कोन थे तो John Marshall ASI के Director General भी थे Director General ASI क्या है आप बोलोगे ASI है Archeological Survey of India Archeological Survey of India याद कर लो ठीक है John Marshall जो है इसके Director General भी थे इनकी अंडर जो है इनोंने क्या किया था हडपा को हडपा की excavation करवाई थी हडपा की excavation करवाई थी खुदाई करवाई थी अब बात कर रहे हैं हम ASI पे तो बात कर ही लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कि यह Establish कब हुआ था तो Establish हुआ था 1860 बन में कब हुआ था मेरे बाई Establish 1860 बन में जो है वो Establish हुआ था इसके First DG कौन थे DG बोले तो Director General कौन थे तो वो थे Cunningham ठीक है Alexander Cunningham Alexander Cunningham जो है वो इसके First DC थे ठीक है उस टाइम पे Voice Roy कौन थे 1861 में Voice Roy कौन थे तो Voice Roy था Canning Canning, Cunningham ये दोनों वर्ड देखिए मिलते मिलते है न तो यहां से जो है आप एक तरीक से इसको याद भी कर सकते है Clear तो इसके सिवा अगर बात कर लिजाए कि 2024 में अभी जो है वो कौन है तो Y.S.R. रावत अगर Current Affair का Question बनेगा कि 2024 में जो है वो ASI के Director General कौन है तो Y.S.R. रावत जो है मेरे वाई बिल्कुल से यांसर हो जाएगा Clear है किसी दोस्त को कोई doubt तो नहीं रहा चलिए बहुत बढ़िया RS Bisht RS Bisht आप सभी बोर रहे हैं तो RS Bisht सुनिए इनका पूरा नाम है रविंदर सिंग Bisht रविंदर सिंग Bisht ठीक है देखिए अगर आपको Class जो है वो ज़्यादा थोड़ी उपड़ खाबर लग रही है Art Part लग रही है कुछ भी कह सकते हैं तो हम Try करेंगे Questions का जो है वो कम कर देंगे संख्या ठीक है अएसा होना कि मैं आपके सामने हूँ स्क्रीन पे तो फिर बात लग हो जाती है ठीक है ना फिर बात लग हो जाती है अब सिरफ स्क्रीन दिखरी आपको तो इतना Interest जो है वो नहीं बन पाता है चलिए फिर भी अपना आने वाला अगर कल सुधार ना मेरे वाई यह तो मेहनत करनी पड़ेगी ठीक है तो RS बिष्ट ने कौन-कौन सी साइट्स जो है वो की थी एक तो डोला वीरा की थी और इसी के साथ बनावली ये दो साइट्स जो है इसके द्वारा खोजी गई है चलिए वो कौन सी हडपा की साइट में देखने को मिली थी question number 9 मेरे वाई तो लोथल जो है मेरे वाई बिलकुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए जो चीज़ें एक बार समझा दूँगा उनको दवारा दवारा repeat नहीं करूँगा जैसे लोथल आपको explain कर चुका हूँ पीछे सुर which of the following is not part of the Vedic literature अभी हम आ चुके हैं किस पे Vedic period में ठीक है तो Vedic की पहले बात कर लो एक आएगा early में और एक आएगा post Vedic में ठीक है तो early वाले का time period क्या रहेगा 1500 से 1000 BC के बीच बीच में रहेगा ठीक है और post Vedic जो है इसका time period क्या रहेगा मेरे भाई ओ 1000 से लेके 600 तक ठीक है 1200 to 600 BC तक जो है वो later Vedic जहां post Vedic का time period रहेगा इतना सा समझ लो ठीक है चलो अब question देखते हैं उन्होंने पूछा कि इसमें से Vedic literature का part कौन सा नहीं है तो ब्रहमनाज, आर्यांक्स, उपनिशद ये सब इसका part है तो भगवत गीता जो है ये इसका part नही आएगा तो option number D जो जो बाई दे रहे हैं बिल्कुल सही answer रहेगा, D option बिल्कुल सही ठीक है बगवत कीता जो है वो उसका part नहीं आएगा, clear, Vedic civilization की बात की जाए, Vedic civilization की बात की जाए, तो Vedic सब बेता जो है Vedic civilization ठीक है, ये किन के दवारा लाई गई थी तो Aryans, Aryans के दवारा जो है ये लाई गई थी, अब बात करते हैं Aryans जो है वो कहां से आए थे, तो Aryan आए थे, Central Asia से आए थे, कहां से आए थे मेरे भाई हो, Central Asia से आए थे, इस पे हमारे कुछ थे, देयाराम सहनी नहीं, भाल गंगा दरती लग थे, उनका कहना था, तिब्बत से आए हैं, ठीक है ये कौन सी सिविलाइजेशन थी, तो ये रूलर सिविलाइजेशन थी, रूलर मतलब ग्रामीन, ठीक है, ये ग्रामीन सब्वेता थी, ठीक है, ये ग्रामीन सब्वेता थी, जैसे इंडर्स वैली सिविलाइजेशन जो है वो अर्बन थी, ठीक है, इंडर्स वैली इसके बारे में ये बेदाज जो है बेदाज का compilation किसके द्वारा किया गया है compilation of बेदाज by महारिशी बेद ब्यास महारिशी बेद ब्यास इनके द्वारा जो है ये compilation इसका किया गया है मतलब आप simple compilation का मतलब ये समझिए कि बेद जो है वो किसने लिखे है मेरे बाई ठीक है बेद जो है वो किस ने लिखे है तो महारिशी बेद बियास ने जो है वो बेद लिखे हैं उमीद कर रहा हूँ क्वेशन साब को समझ आ रहे होंगे मेरे बाई यो ठीक है अगर थोड़ा वो था प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि in future जो classes आएंगे उनमें नहीं आएगा ठीक है try करूँगा improvement की और देरे देरे improve करूँगा अगर आपको कुछ लगता है कि कोई और चीज इंप्रूब करने की ज़रूरत है तो आप भी बता दीजेगा ठीक है definitely हम improve भी करेंगे question आए है sir एक question है आपसे और subject करवाने है आपने जैसे math science reasoning देखो मैं gk करवा दूँगा science करवा दूँगा maths और reasoning का अभी मैं खुद से नहीं कह सकता बट हाँ अगर मेरे पास time रहा मैं definitely आपको math करा सकता हूँ पढ़ा सकता हूँ reasoning भी करा सकता हूँ but actually क्या है मैं खुद student ह to be honest अभी ठीक है तो और भी काम रहते हैं खुद के schedule भी रहते हैं तो ये time थोड़ा extra निकाल के जो है वो आपके लिए classes करता हूँ ठीक है अगर free हुआ जहां मान लो कि time लगा तो definitely मैं try करूँगा कि आपको math जहां reasoning में भी कुछ कुछ questions जो हैं वो important है करवा दूँगा ठी ठीक है चलिए अब next question देखो मेरे भाई यो उन्होंने बोला कि इनमें से बताईए social life of later वेदिक period देखो later वेदिक period और early वेदिक period में बहुत फरक है जमीन आसमान का फरक पढ़ जाएगा ठीक है अब ध्यान से सुन लेना इस question को इसमें से question जो है वो definitely बनते हैं तो इन्हो आजिक जो life थी social life थी उसके बारे में बताईए ठीक है चलिए उसके बारे में पूचा है तो चलो सबसे पहला point पढ़ते है दिवर्ना system was thoroughly established during बेदिक period बर्ना system क्या था मेरे वाई यो बर्ना system था जो जातियों के अदार पर बांटा गया ना ब्राहमन शत्रियाज ठीक है श यह गलत हो जाएगा यह कब आया था यह था अरली में ठीक है अरली बेदिक period में जो आरेंस आये थे ना ठीक है आरेंस के द्वारा यह ब्राहमन शत्रियाज शुद्रवैश्य जो है यह terms लाई गई थी उन्होंने जो है यह विवाजन start किये थे पहला point clear दूसरा point पढ़ो इनको छोड़ दीजे options को छोड़ दीजे points पे द्यां दीजे दूसरा point है child marriage has become common बच्चों की जो शादियां होती थी जिसे हम child marriage कहते हैं भाल भी बहा वो उस टाइम पे common हो गया था किस टाइम पे later वेदिक period में हम later वेदिक period की बात कर रहे है ठीक है तो यह बिलकुल सही ब पराबर थी और एक और चीज थी सतीप्रथा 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 में क्या होता था कि अगर किसी इस्तरी का मर्द जो होता है उसका husband जो होता है अगर वो किसी कारणबश उसकी death हो जाती है यह जंग में हार जाता है कहीं भी हो कुछ भी हो ठीक है यह सतीप्रथा बहुत जलाया जाता था तो उसके साथ उसकी जिंदा वाइफ जो होती थी जिंदा ठीक है मरी हुई नहीं जिंदा वाइफ को उसके साथ बांद दिया जाता था और जिला दिया जाता था यह clear हो गया तो दूसरा statement जो है यह सही है अब बात करते हैं तीसरे statement की इसमें उन्होंने बोला है women's were enjoying the political right of attending assemblies उस time पर क्या होता है assemblies भी होती थी ठीक है सवाएं बैठती थी तो उन्हेंने बोला है कि क्या later vedic period में women's जो है ओरतें जो है क्या वो अपने rights को enjoy करती थी क्या व later period में women's को यह written नहीं थे later मान लीजे कि जैसे बेदिक period जो है वो आगे बढ़ता गया तो दीरे दीरे आप कह सकते हैं कि women's का जो status है वो नीचे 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 time के साथ होता गया इंडस बैली civilization ऐसा time था जब women's का status high था जब आप कह सकते हैं matriarchal society थी मात्र सत्ता थी जैसे अभी currently क्या है पित्तर सत्ता है बदलब बराबर ही कह सकते हैं हम माता पिता एक्समान होते है मात्र सत्ता पित्तर सत्ता एक ही होती है बट जो main society का norm है उसके according जैसे अभी patriarchal है त तो वहाँ से जो बेदिक के बाद से जो है वो patriarchal continue चलती आ रही है ठीक है तो यह जो है यह option number तीसरा यह भी गलत हो जाएगा ठीक है इनको मत देखे यह उपर नीचे हो चुके है बट जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है उसको समझिएगा ठीक है उसको समझीगा ठीक कौन से में अहली बेदिक पिरेड में लेटर बेदिक पिरेड जा पोस्ट बेदिक पिरेड में assemblies attend नहीं करती थी clear चलिए next question है which of the following बेदा is a collection of prayers offered to various God कौन सा बेदा है जो collection of prayers है जिसमें की बगवान को हम जो भी पूजा करते हैं प्रातना करते हैं वो सब उसमें आता है च यार यह चारो वेदा जो है नहीं यह important है तो चलो दो मिनेट का टाइम निकालके आपके साथ हम इसको cover कर लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे रिग वेदा की इसमें answer हमारा रिग वेदा रहेगा यह लिख लो सबसे पहले ठीक है बाद में बोलोगे किसरा answer तो बताए नह अपने explain करके चले गए तो option number ace में answer रहेगा अब आगे सुनो रिग वेदा को बोला जाता है collection of prayers collection of prayers इसे बोला जाता है इसमें इसको बोला जाता है यह सबसे पुराना है oldest है क्या है सबसे पुराना oldest है इसमें हाइम्स कितनी है यह question पूछे जाते है यार इनके अपर सीध equations आपके सामने show रहे न भी यह पूछे गए हुए equations हैं तो इनके base पे हम इनको खंगाल रहे हैं ठीक है इतना ध्यान रखो तो यह आप easy मत लीजीगा कि नहीं इन में से नहीं आएंगे यह question आए हैं और definitely आने बाले भी है ठीक है जो जो चीज़े स्क्रीन पे लिखी जा रह जाता है तो इसे family book के नाम से भी जाना जाता है किस नाम से family book के नाम से भी जाना जाता है ठीक है यह हो गया इसके बाद important question बनता है गायतरी मंतरा के ओपर कि गायतरी मंतर गायतरी मंतर जो है गायतरी मंतर यह रिगवेदा में ही है और यह पूछते है कौन से मंडला में है तो ये थर्ड मंडला, कौन से मंडला में, तीसरे मंडला में गाहितरी मंतर जो है, clear, फिर एक और इंपोर्टेंट आता है, जो अभी वर्नाज बताए ना उपर मैंने, वर्नाज, डिफरेंट वर्नाज, तो ये किसमें मैंचन है, ये 10th मंडलाज में, दसमा जो मंडलाज है, उसमें जो है, ये सभी वर्नाज मैंचन है, clear question समझ आ गया, रिगवेदी को हम collection of prayers कहते हैं, ये सबसे oldest है, इसमें 10 मंडलाज है, 1028 हाइम्स है, हाइम्स क्या होते हैं, ये तो नहीं किसी भाई को doubt, कोई बात नहीं, अगर doubt है, तो मैं हूँ, जिम्मेदारी ली है, कि सब करा कराऊंगा, हाइम्स होते हैं, बजन, ठीक है, पोईम्स, प्रियर्स, उनको बोलते हैं हाइम्स, इसे अगर पूछ ले जाएं, कि रिगवेदा का दूसरा नाम क्या है, जिसे हम जानते हैं, फैमिली बुक के नाम से, गाहितरी मंतर, रिगवेदा के अंदर आता है, कौन से म current हें बस ठीक है दो वो बताता हूँ आपर ठीक है सबसे पहले इसे किस नाम से जाना जाता है mantras and rituals and worship ठीक है यहाँ पे and and ज्यादा लिख दिया mantras, rituals and worship इनके लिए जाना है ते इसमें mantras होते है ritual क्या होते है जो भी कर्मकांड होते हैं हम काम करवाते हैं जैसे मालो शादी है शादी के टाइम पे क्या होता है कि वो पढ़ाये जाते हैं और worship हो गई पूजा यह आता है यजूरवेदा में इसमें दो चीज़ें important आती है दो types यजूरवेदा के दो types पहली आती है कृष्णा कृष्णा यजूरवेदा कृष्णा यजूरवेदा जिससे हम कहते हैं ब्लैक यजूरवेदा और दूसरी type आती है शुकला शुकला यजूरवेदा जिससे हम कहते हैं वाइट यजूरवेदा यजूरवेदा में बस ये दो याद रख लिजे कृष्णा यजूरवेदा और शुकला यजूरवेदा clear? चलिए next देखते हैं साम वेदा को देखते हैं जाने वाला वेदा साम वेदा है कुनसा option number 6 साम वेदा है songs and chants songs and chants जो है वो इसमें आते हैं चलिए अब एक हमारा वेदा जो बचता है वो कुनसा अथर्ब first of all ये है सबसे newest क्या है ये सबसे newest है इसमें charms आते हैं magic भी आते हैं जादू बगरा करते हैं वो सब भी इसमें आते हैं इसमें बताये हुए हैं कैसे किसी को बश्च में करें ये वो दूसरा तिसरा पढ़ने मत लग जाना अथर्ब वेदा को ये पढ़ो जो पढ़ने वाली चीज़ है तो rituals इसमें भी आते हैं rituals में मैं आपको बता चुगा हूँ जैसे marriage के time पे भी होते हैं death के time पे भी rituals होते हैं वो सबी चीज़ें गुमाफिरा के इसमें भी आ जाएंगी चारो वेदास जो हैं वो clear है मेरे भाईयो चारो वेदास clear हैं तो बढ़ते हैं अपने next question क्योंड ये रहेगा आज की class का last question किस किस को सांस आई भाई लंबी सांस किस किस ने लिए कि शूकर है class खत्म हुई चलिए कोई बात नहीं next question देखो which of the following option is an Indian literary source that shed light on the ancient period of Indian history इन में से कोन सा जो है एक बिकल्प जाएक option है जिसके दवारा हम जो है अपना प्राचीन जो भारत का इतिहास है पुराना इतिहास history जो है वो हम देख सकते हैं ठीक है जा उसके बारे में पता कर सकते हैं तो वो क्या रहेंगे पुरान ठीक है हम बोलते हैं पुरान घरूड पुरान विश्नु पुरान ठीक है तो ये पुरान जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मेरे बाई तो मेरे बाई ओ आज की क्लास में इतने ही क्वेशन समने किये हैं I think जो पीछे हमारी regular classes चल रही थी तो उनसे तो थोड़ी सी लंबी हो गई है बट कोई बात नहीं ट्राइ करेंगे दिरे दिरे quality देंगे भाई देखो मैंने आपको पहले ही class की starting में कहा था कि अगर topic wise बढ़ना ना तो थोड़ा सा time आपको लगेगा जादा थोड़ी सी patience आपको बना के रखनी पड़ेगी क्योंकि इसमें आपको एक एक चीज जो है वो समझानी पड़ेगी mix question में क्या होता था कि जो questions था बस उसको ही explain करना होता था अब topic wise है तो अब सब कुछ important जो है जो भी previous year में questions आते हैं इनके उपर वो सब जो है आपको समझाने पड़ेंगे और definitely मैं समझाओंगा मैं पीछे नहीं अटरा मैं समझाओंगा 100% समझाओंगा बस आपका cooperation चाहिए साथ बने रहिए दिरे दिरे जो है वो साथ चलते जाएए definitely आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाओंगा मेरे भाई हो clear तो आज की class में इतना ही आज की class को हम यहीं पे करते हैं इंड मेरे भाई कल फिर से मिलेंगे ठीक है तीन चार classes के अंदर अंदर जो ancient history है वो हम cover कर देंगे उसके बाद जो है आगे geography लेटर पटर चटर जो भी है जितने भी रहेंगे वो सब आपको करवा दूँगा जी के और science यह जो है आपको करवा दूँगा और time लगा तो definitely math or reasoning की class भी आपको करवा दिया करूँगा अब किसी बाई का जल्दी से मेरे को बता दीजिए एक minute के अंदर अंदर type करके किसी बाई का कोई doubt कोई query कुछ भी हो तो जल्दी से बता सकते है ठीक है तो like और comment कर दिया करो offline में ओके ठीक है लाइब के बाद जब लाइब खतम हो जाएगा इसके बाद comment box में comment कर दिया करो चलो जल्दी से बता दो अभी किसी बाई कोई doubt कोई query हो तो बताओ otherwise हम class जो है अपनी यहीं पे समाप्त करेंगे चलिए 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 sixth number question यह क्या है sixth number वाले में रुख ओ एक minute शिख्थ नंबर में यही तो है यार कि इन में से जो है वो कौन सी हड़पन साइट है जो गुजरात में नहीं है सुर्कोतरा गुजरात में है लोथल गुजरात में है दोलाविरा गुजरात में है बनावली जो है ये हर्याना में है, ठीक है ना, बनावली जो हर्याना में तो बस बनावली इसका अंसर हो जाएगा सही से, कलियर, अचा दूसरा भी है, यार आप एक काम करो, क्लास को थोड़ा पीछे करके देखो, ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है, इन्नों ने पूचा कि कौ पाकि ये सभी इंडस के किनारे है, डन, चलो ठीक है, अगर किसी कोईशन में कोई डूट रहा जाता ना, तो उसको पीछे करके देख लो, क्वेशन मैंने सभी अच्छे से समझाएं, आपको डेफिनिटली, अगर फिर भी कोई डूट होगा, तो आप मेरे को वाटसाइप करके दो आपाट